Hey guys, welcome back to my channel. So आज हम कुछ पहले इम्पोर्टेंस फार्मूला देखने वाले हैं और बाद में हमारी जो सीरीज़ चल रही है क्वेश्चंस की उसको कंटिन्यू करेंगे। So first of all important formula किस तरह से रिमेंबर रखना है वो आपको मैं समझाऊंगा। पहले देखेंगे साइन थीटा। साइन थीटा जो रेशियो है उसका वैल्यू किस तरह से याद रखना है, तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। साइन थीटा के लिए क्या होगा, opposite side divide by hypotenuse side. इसको अगर हम हिंदी में याद रखना चाहें तो भी याद रख सकते हैं। सा भुजा मतलब सामने वाली भुजा भाग में कर्ण, ठीक है ठीक है। ये एंगल के लिए मैं आपको समझा देता हूँ फिगर में। जैसे कि यहाँ पे थीटा एंगल दिया हुआ है, ठीक है, तो ये थीटा एंगल के लिए साइन थीटा का फॉर्मूला हमें फाइंड करना है, तो हमें क्या याद रखना पड़ेगा, ये फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा, that is opposite side upon hypotenuse side, या फिर सामने वाली भुजा भाग में कर्ण। ये एस से स्टार्ट हो रहा है साइन थीटा एस से, तो सामने वाली भुजा में भी एस आता है, तो इस तरह से याद आप याद रख सकते हो। अगर आप स्टार्टिंग में अभी तक आपने कोई फॉर्मूला याद नहीं रखा है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा साइन थीटा मीन्स सामने वाली भुजा भाग में कर्ण, ठीक है। तो ये एंगल के लिए सामने वाली भुजा कौन सी होगी, तो यहाँ से हम देखेंगे तो सामने वाली भुजा ये होती है, ठीक है। तो ए बी, ए बी क्या होगी, सामने वाली भुजा होगी, और कर्ण, कर्ण क्या होता है, हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस मीन्स what, जो ट्रायंगल दिया हुआ है उस ट्रायंगल में 90 डिग्री का जो एंगल बनता है उसके सामने वाली जो साइड होती है वो हाइपोटेनियस साइड कहलाती है। इसलिए हाइपोटेनियस साइड ये ट्रायंगल में एक ही है, वो है ए सी, ठीक है। तो साइन थीटा का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A B divide by A C, ठीक है। तो इस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं। कॉस थीटा का किस तरह से याद रखोगे, adjacent side divide by hypotenuse side, या फिर पास में पास वाली भुजा भाग में करना। साइन थीटा में क्या था, सामने वाली भुजा भाग में करना, कॉस थीटा में पास वाली भुजा भाग में करना। तो इतना इजीली याद रख सकते हो। बाद में टेन थीटा में क्या होगा, तो opposite side divide by adjacent side, means सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, ठीक है। तो आपको पता ही था कि टेन थीटा जो होता है वो साइन थीटा और कॉस थीटा का रेशियो होता है। Sine theta divide by cos theta करोगे तो हमें टेन थीटा मिलेगा, ठीक है। तो opposite side divide by hypotenuse side, उसके भी डिवाइड में adjacent side divide by hypotenuse side करोगे तो हाइपोटेनियस हाइपोटेनियस साइड कैंसिल हो जाएगा। तो फाइनली सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा जो है वो टेन थीटा का आपका फॉर्मूला हो जाएगा। अब कॉट थीटा का फॉर्मूला याद रखना है तो जो टेन थीटा का फॉर्मूला था सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, उसका ऑपोजिट मतलब उल्टा कर देना है। पास वाली भुजा यहाँ पे भाग में था तो ये ऊपर आ जाएगा और ये सामने वाली भुजा जो है वो ऊपर था तो नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो पास वाली भुजा भाग में सामने वाली भुजा, तो इस तरह से कॉट थीटा का फॉर्मूला जो है और टेन थीटा का फॉर्मूला अगर आपको याद रहेगा कि सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, तो ऑटोमेटिकली आपको कॉट थीटा का फॉर्मूला याद रह जाएगा। तो क्या होगा, उससे उल्टा कर देना है, पास वाली भुजा को हमें ऊपर ला देना है और सामने वाली भुजा को हमें नीचे रख देना है, तो ऑटोमेटिकली कॉट थीटा का फॉर्मूला बन जाएगा, इसके बाद अगर हमें कॉस थीटा का फॉर्मूला याद रखना है तो कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा की बात कर रहा हूँ। कॉसेक थीटा क्या है, तो कॉसेक थीटा होगा आपका hypotenuse side divide by the opposite side. ये जो कॉसेक थीटा का फॉर्मूला है ना, वो साइन थीटा का फॉर्मूला का उल्टा है। मतलब हमने साइन थीटा का फॉर्मूला देखती है, देख लिया है, जैसे कि साइन थीटा का फॉर्मूला होता है opposite side upon hypotenuse side, means सामने वाली भुजा भाग में करना। तो कॉसेक थीटा क्या है, साइन थीटा का भाई है, ऐसा आपको याद रखना है, अगर याद रखना है तो। तो कॉसेक थीटा क्या होगा, साइन थीटा का उल्टा, मतलब कर्ण ऊपर आ जाएगा और यहाँ पे सामने वाली भुजा जो ऊपर थी वो नीचे चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कर्ण ऊपर आ गया है और सामने वाली भुजा नीचे चली गई है। तो इस तरह से कॉसेक थीटा जो है वो साइन थीटा का व्यस्त है, मतलब उल्टा करना पड़ेगा। साइन थीटा का फॉर्मूला क्या था, हमें पता है सामने वाली भुजा भाग में कर्ण, तो कॉसेक थीटा का क्या हो जाएगा, कर्ण ऊपर आ जाएगा और सामने वाली भुजा नीचे चली जाएगी। तो इस तरह से कॉसेक थीटा का फॉर्मूला याद रख सकते हो। After that sec theta, sec theta है जो कॉस थीटा का भाई है, ऐसा आप याद रख सकते हो। सेक थीटा जो है कॉस थीटा का भाई, मतलब सेक थीटा फाइंड करना होगा तो कॉस थीटा का उल्टा, ये मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, आप इजीली रिमेंबर कर सको इसलिए। तो कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या था, पास वाली भुजा भाग में कर्ण, okay, adjacent side divide by oppo, divide by hypotenuse side. तो सेक थीटा में क्या होगा, हाइपोटेनियस साइड ऊपर आ जाएगी और एडजेसेंट साइड नीचे चली जाएगी, तो कर्ण के भाग में पास वाली भुजा, ये आपका सेक थीटा का फॉर्मूला बन जाएगा। तो इजीली आप याद रख सकते हो। एक बार वापस मैं रिवाइज करवा देता हूँ। साइन थीटा सामने वाली भुजा भाग में कर्ण, कैसे याद रख सकते हो, ऐसे से स्टार्ट हो रहा है इसलिए सामने वाली भुजा डिवाइड बाय कर्ण। कॉस थीटा तो या साइन में सामने वाली भुजा आती है तो कॉस थीटा में ऑब्वियसली पास वाली भुजा आएगी, इस तरह से आप याद रख सकते हो। तो कॉस थीटा में पास वाली भुजा भाग में कर्ण। अब टेन थीटा में तो कर्ण की बात ही नहीं आती है, टेन थीटा में तो सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, सिंपल। और टेन थीटा एक बार याद रह गया तो कॉट थीटा ऑटोमेटिक याद रह जाएगा। टेन थीटा का उल्टा मतलब पास वाली भुजा ऊपर आ जाएगी और सामने वाली भुजा नीचे चली जाएगी। अब बात रहती है ओनली टू फॉर्मूलाज याद रखने की, जैसे कि कॉसेक थीटा और सेक थीटा। तो कॉसेक थीटा मैंने अभी आपको बताया किसका भाई है, साइन थीटा का, मतलब साइन थीटा का उल्टा होगा। साइन थीटा क्या था हमारा, जैसे कि सामने वाली भुजा भाग में करना तो उसका उल्टा हो जाएगा, वो हो जाएगा कर्ण ऊपर आ जाएगा और सामने वाली भुजा नीचे चली जाएगी। और सेक थीटा जो कि कॉस थीटा का भाई है, तो आपको कैसे याद रखना है, कॉस थीटा का उल्टा, जैसे कि कर्ण ऊपर आ जाएगा और पास वाली भुजा नीचे चली जाएगी। तो इस तरह से आप फॉर्मूला याद रख सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो अब आगे बढ़ते हैं, आगे के लेक्चर्स में हमने एक से तीन क्वेश्चन देख लिए थे, आज हम चौथा क्वेश्चन करने जाने वाले हैं। अभी तक आपने अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखे तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आगे की वीडियो आप देखिए और ये वीडियो और ये वीडियो भी देखिए ताकि आपको क्वेश्चन समझ में आ जाए।
नाउ क्वेश्चन फोर में क्या कह रहा है हम देखते हैं। क्वेश्चन पहले पढ़ेंगे। Given 15 cot A is equal to 8, so find sine A and sec A. अभी हमने बहुत सारे फॉर्मूला अभी जिस तरह से याद किए वो सभी फॉर्मूलाज का यहाँ पे यूज़ होगा, ताकि आप वो फॉर्मूला पहले इजीली लर्न कर लो। मैंने जिस तरह से लिखा था उसी सीक्वेंस में उसी ऑर्डर में आप भी लिख लो, ठीक है। बीच में वीडियो स्टॉप करके एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना वो फॉर्मूला का और आप अपनी बुक में लिखो और उसको रिमेंबर करने की कोशिश करो। मैंने आपको ट्रिक बता दी है किस तरह से रिमेंबर करना है, ठीक है। एक बार आपने वो फॉर्मूलाज रिमेंबर कर लिए तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगी। सो क्वेश्चन नंबर फोर में हमने जिस तरह से पढ़ लिया है कि fifteen cot A is equal to eight given है, तो हमें साइन ए रेशियो और सेक ए का रेशियो फाइंड करना है। तो गिवन पहले हम सॉल्यूशन कहाँ से स्टार्ट करेंगे कि एक ट्रायंगल, क्योंकि ये trigonometry चैप्टर है तो हर एक क्वेश्चन में ट्रायंगल तो बनेगा ही बनेगा। तो a triangle A B C in which angle B is equal to 90 degree, वो चीज़ हमें गिवन है कि एंगल बी जो है वो 90 डिग्री का एंगल है, ठीक है। तो हम पहले क्या बनाएंगे, एक ट्रायंगल बनाएंगे, that is A B C triangle, जिसमें बी एंगल जो है वो आपका होगा 90 डिग्री, इसलिए यहाँ पे मैंने 90 डिग्री शो किया हुआ है। अब हमें जो क्वेश्चन में गिवन है, क्योंकि क्वेश्चन स्टार्ट कहाँ से करना है ना, वही मेन बात आती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को यही नहीं पता चलता है कि क्वेश्चन हम स्टार्ट कहाँ से करें। एक बार अगर कोई स्टूडेंट या फिर कोई हमें बता दे कि क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट करना है तो हम पूरा उसका आंसर भी ले आएंगे, ठीक है। इस तरह से मेंटालिटी रहती है। तो हम इस तरह से देखेंगे कि आपको स्टार्ट कहाँ से करना है। क्वेश्चन में जो गिवन है वही डेटा हम लिखेंगे और इजीली उसको सॉल्व करते जाएंगे। जैसे कि क्वेश्चन में लिखा था 15 cot A is equal to eight, तो वही हमने लिखा 15 cot A is equal to eight. अब कॉट ए हमें हमें ढूंढना है कॉट ए, तो ये 15 को अगर मैं यहाँ पे डिवाइड में ले जाऊँ तो कॉट ए क्या हो जाएगा, 8 डिवाइड बाई 15 हो जाएगा। अंडरस्टूड। ये 15 जो है उसको अगर मैं यहाँ पे डिवाइड में ले जाऊँ तो कॉट ए का आंसर क्या हो जाएगा, cot A is equal to eight by fifteen हो जाएगा। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब हमें कॉट का फॉर्मूला पता है, अभी मैंने जितने भी आपको फॉर्मूला याद करवाए उसमें कॉट का फॉर्मूला किस तरह से याद करने को बोला था मैंने, टेन का फॉर्मूला पता था आपको, सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, ठीक है। और कॉट का क्या होता है, टेन का उल्टा, मतलब पास वाली भुजा ऊपर आ जाएगी, सामने वाली भुजा नीचे चली जाएगी। तो cot A is equal to पास वाली भुजा भाग में सामने वाली भुजा, ठीक है। ये फॉर्मूला हमें पता था इसलिए हमने ये लिखा, ठीक है। तो ये cot A is equal to ये हम हमने फॉर्मूला पता है इसलिए लिख दिया। और cot A is equal to क्या दिया था, एट डिवाइड बाई फिफ्टीन भी हमने अभी निकाला, तो cot A is equal to eight by fifteen भी लिख सकते हैं। तो इस पे से हम क्या प्राप्त कर सकते हैं कि पास वाली भुजा क्या होगी, पास वाली भुजा का मान कितना होगा, आठ होगा, और सामने वाली भुजा का मान कितना होगा, पंद्रह होगा। कौन से एंगल के लिए, ये ए एंगल के लिए। एंगल बहुत ही डिपेंड महत्वपूर्ण है यहाँ पे, ठीक है। तो ये ए एंगल के लिए पास वाली भुजा कौन सी होगी, आठ। तो ये ए, ए एंगल के लिए हम देखेंगे तो ये ए एंगल के लिए पास वाली भुजा कौन सी होती है, ये वाली, उसके एडजेसेंट साइड पास वाली भुजा। तो ये ए जो साइड है ए बी, ये आपकी पास वाली भुजा हो जाएगी, इसलिए यहाँ पे A B is equal to पास वाली भुजा बराबर आठ है, इसलिए यहाँ पे ए बी बराबर मैंने आठ लिख दिया। उसके बाद सामने वाली भुजा बराबर कितना है, पंद्रह। सामने वाली भुजा के सामने कितना लिखा है, पंद्रह। किस कौन से एंगल के लिए, ए एंगल के लिए। तो ये ए एंगल के लिए सामने वाली भुजा कौन सी होगी, यहाँ पे आप देख सकते हो ये बी सी, ठीक है, इसलिए बी सी की जगह पर मैंने पंद्रह लिख दिया है। तो इतना क्लियर हो जाने के बाद ट्रायंगल में दो साइड मिल गई है। अब दो साइड के बाद तीसरी साइड हमें ढूंढनी है, तो उसके लिए सिंपल हम यूजिंग का पाइथागोरस थियरम, पाइथागोरस का थियरम क्या बोलता है कि जो नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है उसके सामने वाली जो भुजा होती है उसका स्क्वायर, that is A सी का square is equal to remaining जो दो साइड दिख रही है वो दोनों साइड का स्क्वायर का एडिशन, मतलब जोड़ करना पड़ेगा। तो ये ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। अब जो, जितना भी डेटा हमें गिवन है हम लिखेंगे, A B is equal to eight centimetre, B C is equal to fifteen. So eight का स्क्वायर अगर हम करेंगे तो सिक्सटी फोर मिलेगा और फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे वो दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है, टू ट्वेंटी फाइव। दोनों का एडिशन करेंगे तो हमें टू एटी नाइन मिलेगा, किसके बराबर, यहाँ पे ए सी का स्क्वायर के बराबर। So A C square is equal to two eighty nine आ गया। अब हमें तो ए सी फाइंड करना है, ए सी स्क्वायर नहीं फाइंड करना है, तो ये स्क्वायर जो है वो इक्वल टू की राइट साइड पे जाएगा तो स्क्वायर रूट बन जाएगा। इसलिए टू एटी नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है, सेवनटीन होता है। टू एट्टी नाइन का स्क्वायर रूट क्या होगा, सेवनटीन होगा। इसलिए ए सी बराबर क्या मिल गया, सेवनटीन मिल गया। क्या हमें ए सी की वैल्यू फाइंड करनी थी? नो स्टूडेंट्स, हमें ए सी की वैल्यू फाइंड नहीं करनी थी। एक बार हम और क्वेश्चन देखते हैं क्या फाइंड करना था हमें, साइन ए रेशियो और सेक ए का रेशियो हमें फाइंड करना था, ठीक है। तो वो रेशियो फाइंड करने के लिए पहले हमें तीन साइड तो पता होनी चाहिए ना, हमें ओनली दो ही साइड पता थी, ये आठ और पंद्रह, ये एसी वाली साइड पता नहीं थी, इसलिए हमें ये पहले साइड फाइंड करनी पड़ती है। इसलिए हमने A C is equal to seventeen centimetre find किया। पता चला कि किस क्यों हमने A C is equal to seventeen find किया, क्योंकि वो नेसेसरी है। कोई भी ट्राइंगल रहता है उसमें दो साइड जो गिवन रहती है तो थर्ड साइड जो नहीं दी दी रहती है वो हमें फाइंड करना ही पड़ता है, इसलिए A C is equal to seventeen हमें फाइंड करना पड़ा। इसके बाद हमें जो क्वेश्चन में गिवन दिया था कि साइन का फाइंड करना था रेशियो और सेक ए का रेशियो फाइंड करना था, यहाँ पे ध्यान रखना है एंगल ए की बात की गई है, ठीक है। तो अभी देखो साइन ए, कोई भी एंगल हो, साइन का फॉर्मूला क्या था होता है, मैंने याद रखवा था, साइन कहाँ से स्टार्ट होता है, एस से, एस मतलब सामने वाली भुजा भाग में कर्ण, ऐसे याद रखना है, एस से स, स स याद रहता है, सामने वाली भुजा भाग में कर्ण, ठीक है, इतना लिख दिया। अब देखो ये ए एंगल के लिए सामने वाली भुजा कौन सी होती है, तो हमारे ट्राइंगल में हम देखेंगे तो ये ए एंगल के लिए सामने वाली भुजा कौन सी है, बी सी, ठीक है, इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया सामने वाली भुजा की जगह पे बी सी। और कर्ण हाइपोटेनियस क्या है, हमारे ट्राइंगल में हाइपोटेनियस क्या है, यहाँ पे देख सकते हो ट्राइंगल 90 डिग्री के एंगल के सामने वाली साइड जो है ए सी, वो हाइपोटेनियस कहलाती है, इसलिए यहाँ पे A C is equal to, A C is equal to कर्ण हो जाएगा। तो यहाँ पे कर्ण के बराबर ए सी लिख दिया। अब B C is equal to 15 और ए सी बराबर 17 था, जो कि अभी हमने ए सी बराबर 17 फाइंड कर लिया है, इसलिए बी सी अपॉन ए सी का फॉर्मूला आंसर क्या हो जाएगा 15 अपॉन 17। तो इतना साइन ए का रेशियो क्लियर हो गया। Okay, understood very well. Now sec A की बात करते हैं। अब देखो सेक फॉर्मूला कैसे याद रखो, सोचो सोचो, पहले हमने क्या याद किया था सेक का, तो फाइन डायरेक्ट याद नहीं किया था, हमने कॉस का याद किया था। हाँ, कॉस का होता था पास वाली भुजा भाग में करना, हमें पता है भाई सेक तो किसका भाई है, कॉस का भाई है, ठीक है। तो कॉस का उल्टा करना पड़ेगा, तो कॉस का उल्टा क्या, कर्ण ऊपर आ जाएगा और पास वाली भुजा नीचे चली जाएगी, इसलिए कर्ण ऊपर आ गया, पास वाली भुजा नीचे आ गई। इस तरह से याद रखेंगे, ठीक है। पाँच छह बार याद करो, मैंने जो ट्रिक बताई उस हिसाब से तो याद हो जाएगा, ठीक है। कर्ण के भाग में पास वाली भुजा, अब कर्ण कौन सा था, एसी, और पास वाली भुजा ए एंगल के लिए। देखो यहाँ से वहाँ पे ट्रायंगल में देख सकते हो, ये एंगल के लिए, ए एंगल के लिए, ये जो ए एंगल है उसके लिए पास वाली भुजा ये ए बी है, ठीक है। इसलिए ए बी यहाँ पे पास वाली भुजा की जगह पे ए बी लिखेंगे। A C seventeen, A B is equal to eight, so A C upon A B का रेशियो क्या हो जाए सेवनटीन डिवाइड बाय एट। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर 2 देखा कितने इजी तरह से कंप्लीट कर दिया, कोई हमें रट्टा नहीं मारना है, कुछ करना नहीं है, इजीली हमें क्वेश्चन में जो गिवन है वो पहले लिखना है, ठीक है। वो लिखेंगे, जो जो चीज़ नहीं गिवन है वो हम ढूंढेंगे और बाद में रेशियो फाइंड करेंगे। तो this is the complete solution of the question number 4। Now हम क्वेश्चन नंबर 5 पे बढ़ेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 किस तरह से करेंगे, जैसे कि यहाँ पे आपको गिवन है क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 में इस तरह से दिया हुआ है, given sec theta is equal to 13 divide by 12, calculate all other trigonometric ratios. मतलब हमें ये क्वेश्चन में ओनली सेक थीटा दिया हुआ है 13 के भाग में 12, और हमें all the other trigonometric ratio, जितने भी बाकी बचे हुए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है ना, वो हमें फाइंड करने हैं। जैसे कि सेक के अलावा कौन कौन से होते हैं, साइन, कॉस, हम, हम ऑर्डर में याद रखेंगे, साइन के बाद में cos, sine, cos, tan, cot, ठीक है, और कॉसेक और सेक, इस तरह के सभी रेशियो हमें फाइंड करने हैं, ठीक है। तो हम पहले सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं। Consider a triangle A B C in which angle A is equal to theta and angle B is equal to 90। यहाँ पे आपको कोई ट्रायंगल नहीं दिया है, ठीक है, तो हम खुद से ट्रायंगल खुद से ट्रायंगल क्या कर लेंगे, अज्यूम कर लेंगे कि भाई हमने कोई ट्रायंगल अज्यूम किया है जिसमें बी एंगल जो 90 डिग्री का है और थीटा हमें ए, ए एंगल को ए, ए, ये जो ए वाला पॉइंट है उसको हमने थीटा मान लिया है। चलो ठीक है, अब हमारा स्टार्ट कहाँ से करें, पहली बात तो स्टार्ट कहाँ से करें वो आता है, तो क्वेश्चन में जो गिवन है वही लिखो भाई, कहाँ से जाने की आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन जो है वही लिखो। Sec theta is equal to thirteen by twelve, ये लिख दिया। अब हमें सेक थीटा का फॉर्मूला लिखना पड़ेगा भाई, क्या सेक थीटा का फॉर्मूला होगा, अभी मैंने आपको समझाया क्या होगा, कर्ण के भाग में पास वाली भुजा, तो कर्ण के भाग में पास वाली भुजा लिख दिया और यही सेक थीटा का फॉर्मूला 13 के भाग में 12 भी हमें दिया है, इसलिए is equal to thirteen divide by twelve भी लिख देंगे। तो कर्ण हाइपोटेनियस क्या हो जाएगी, हाइपोटेनियस साइड किसके बराबर हो जाएगी, हाइपोटेनियस साइड 13 के बराबर हो जाएगी और पास वाली साइड जो है, पास वाली भुजा वो 12 के इज इक्वल टू हो जाएगी। तो ये, ये ट्रायंगल में हम लिख सकते हैं ना, कर्ण दैट इज 90 डिग्री के सामने वाली side that is A C is equal to 13 हो जाएगा और पास वाली भुजा, तो देखो भाई थीटा एंगल की बात की है, थीटा एंगल के लिए पास वाली भुजा, तो ये थीटा एंगल के लिए पास वाली भुजा कौन सी होगी, ये ए बी, इसलिए यहाँ पे ए बी की जगह पे मैंने 12 लिखा है। समझ में आई बात? तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, वो आपको करना पड़ेगा। अब जैसे कि हम अभी तक करते आ रहे हैं, कोई भी ट्रायंगल में दो साइड गिवन है और एक साइड गिवन नहीं होती है तो हम पहले वो साइड फाइंड करते हैं। किस तरह से फाइंड करते हैं बच्चों, पाइथागोरस थ्योरम से फाइंड करते हैं, ठीक है। तो हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है बच्चों बताओ कि 90 डिग्री का एंगल जो होता है उसके सामने वाली जो साइड होती है उसका स्क्वायर किसके बराबर होता है, बाकी जो दूसरी साइड है उसके स्क्वायर के जोड़ के बराबर। इसलिए हम लिखेंगे ए सी का square is equal to A B square plus B C square. अब ए सी हमें गिवन है दैट इज 13, सो 13 का square is equal to A B भी गिवन है 12 का स्क्वायर प्लस बी सी तो हमें फाइंड करना है, इसलिए बी सी का स्क्वायर। नाउ 30 का स्क्वायर क्या होगा, 169 होता है और 12 का स्क्वायर होता है 144, मतलब 144, और बी सी तो हमें फाइंड करना है। अब हमें पता है भाई कि भाई हमें जो चीज़ फाइंड करनी है ना उसको इक्वल टू के एक तरफ रखना है, ठीक है, और बाकी सभी जितनी भी चीज़ें हैं उसको इक्वल टू के दूसरी तरफ लेके जाना है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे 144 जो है उसको मैं ये इक्वल टू के इस तरफ ले जाऊँगा, तो ये प्लस था तो इस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, इसलिए 169 माइनस 144 is equal to B C का स्क्वायर हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि 169 माइनस 144 करोगे तो कितना होगा, 25 आएगा, ठीक है। ये दोनों का माइनस करोगे तो आपको कितनी वैल्यू मिलेगी, 25 मिलेगी। तो B C square is equal to 25 हो गया। उसको मैं ऐसा सीधा लिख सकता हूँ कि B C square is equal to 25, ठीक है। पहले ये बी सी स्क्वायर यहाँ पे लिख दिया और 25 यहाँ पे लिख दिया। अब हमें तो बी सी फाइंड करना है, इसलिए स्क्वायर इस तरफ जाएगा तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो अंडर रूट 25 हो जाएगा, और अंडर रूट 25, 25 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 5 होता है। Okay, so B C is equal to 5 मिल गया, तो यहाँ पे हम B C is equal to 5 लिख सकते हैं। चलो लिख देते हैं 5। ओके, नाउ अब हमें क्या फाइंड करना था, ऑल अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, बाकी जितने भी बाकी रेशियो हमें फाइंड करने हैं। चलो पहले से स्टार्ट करते हैं। साइन की बात करते हैं। साइन थीटा का फॉर्मूला क्या था, सामने वाली भुजा भाग में कर्ण। ओके, तो सामने वाली भुजा क्या है, थीटा एंगल के लिए सामने वाली भुजा, देखो यहाँ पे थीटा एंगल के लिए सामने वाली भुजा, देखो सामने वाली भुजा मतलब यहाँ से सामने जो दिख रहा है वो, तो सामने तो बीसी दिख रही है और कर्ण तो मुझे एसी दिख रहा है, इसलिए मैं लिखूंगा यहाँ पे बीसी के भाग में एसी। ओके, तो बीसी कितना था, 5 था और एसी कितना है, 13, दोनों की वैल्यू लिख के साइन थीटा का ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हमें मिल गया। ओके, नाउ कॉस थीटा की बात करते हैं। कॉस थीटा क्या होता है? साइन थीटा में तो सामने वाली भुजा भाग में कर्ण होता है, कॉस थीटा में होगा पास वाली भुजा भाग में कर्ण। ओके, अब पास वाली भुजा देखो थीटा एंगल के लिए, ये जो एंगल यहाँ पे थीटा दिख रहा है उसके लिए पास वाली भुजा होगी ये वाली, पास में तो यही है ना, ये इसके सामने ये वाली ये है, पास वाली तो ये है जो बाजू में होगी ना उसको यहाँ पे जो टच कर रही है वो, तो ये ए बी होगी, ए बी के डिवाइड में ए सी। ओके, सो ए बी के डिवाइड में ए सी, ए बी ट्वेल्व है, ए सी थर्टीन है, सो ट्वेल्व अपॉन थर्टी, एकदम ईजी। नाउ टेन थीटा का फॉर्मूला किस तरह से फाइंड करोगे बताओ बच्चों? टेन थीटा का फॉर्मूला किस तरह से फाइंड करोगे? टेन थीटा का रेशियो किस तरह से फाइंड करोगे? Trigonometric ratio. Now tan theta का फॉर्मूला हमें पता है, टेन थीटा में तो कोई कर्ण वर्ण आता ही नहीं है, सिंपल टेन थीटा में तो सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, तो सामने वाली भुजा बी सी हो जाएगी और पास वाली भुजा ए बी हो जाएगी। तो बी सी के भाग में ए सी करोगे तो बी सी वैल्यू है पाँच और ए बी की वैल्यू है ट्वेल्व, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे सामने वाली भुजा बी सी और पास वाली भुजा ए बी, सो बी सी के डिवाइड में ए बी करोगे तो पाँच के भाग में बारह हमारा टेन थीटा का रेशियो आ जाएगा, पाँच के भाग में बारह। तो इसके बाद देखो कितने रेशियो फाइंड कर लिए, साइन का फाइंड कर लिया, ओके, कॉस का, ओके, टेन का, अब कॉट का बाकी है, बाद में कॉसेक और सेक का तो दिया ही था क्वेश्चन में, इसलिए हमें खाली कॉट का और कॉसेक का भी फाइंड करना बाकी रह गया। ये सीक्वेंस में ही फाइंड करो ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है, सीक्वेंस में ही फाइंड करना है। देखो देखते हैं किस तरह से फाइंड करेंगे। तो कॉट थीटा का किस तरह से फाइंड करोगे? कॉट थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? कॉट तो टेन का उल्टा होता है, टेन का क्या था, सामने वाली भुजा भाग में पास वाली भुजा, तो कॉट का क्या होगा, पास वाली भुजा ऊपर चली जाएगी, सामने वाली भुजा नीचे आ जाएगी, इसलिए पास वाली भुजा भाग में सामने वाली भुजा, ठीक है, ए बी के भाग में बी सी, तो बारह के भाग में पाँच आंसर आ जाएगा। आप आगे की फिगर में देख के कर सकते हो। अब कॉसेक थीटा का फॉर्मूला क्या था, हमें तो साइन थीटा का फॉर्मूला याद है भाई कि भाई सामने वाली भुजा भाग में करना, और हमें पता है कॉसेक जो है वो साइन का भाई है, मतलब उसका उल्टा करना पड़ेगा साइन का, तो साइन का उल्टा करोगे तो कर्ण के भाग में सामने वाली भुजा, तो कर्ण क्या था ए सी और सामने वाली भुजा B C, thirteen divide by five. Okay, now sec theta तो हमने दिया ही था क्वेश्चन में, वो अभी फाइंड करने की ज़रूरत नहीं है, तब भी मैंने फाइंड कर लिया है, ठीक है। तो इस तरह से हमने दो क्वेश्चन आज कर लिए। सो आज के लिए बस इतना ही। आगे के लेक्चर के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। प्लीज़ आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक करो, और आपको कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो, मैं उसका सॉल्यूशन देने की ट्राई करूँगा। और प्लीज़ सब्सक्राइब करो और बाजू में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करो ताकि मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मैसेज के फॉर्म में मिल जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करो। So thank you so much for the cooperating and thank you so much for watching the video.